अगर अपन देखें तो हमारे पास पेट्रोल खत्म हो रहा है, डीजल खत्म हो रहा है, रेट बढ़ते चले जा रहे हैं। हमारे पास एनर्जी का सोर्स कहाँ है? तो भाई एनर्जी का सोर्स यहाँ पर बैठा हुआ है, मतलब कि जो सन से आने वाली एनर्जी है उसको हमें इसके थ्रू कन्वर्ट करना है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, तो हमारे पास जो है वो एनर्जी का भंडार हो जाएगा, क्योंकि सन के पास तो एनर्जी ही एनर्जी है हमें देने के लिए। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ ये बहुत छोटे से पिद्दू से Solar Cell की। तो चलिए अब देखते हैं कि Solar Cell होता क्या है, Solar Cell काम कैसे करता है और Solar Cell के लिए हमें किस टाइप के मटेरियल की ज़रूरत पड़ती है। तो बेसिकली जब हम Solar Cell की बात करते हैं तो Solar Cell जो है ये हमारे प्रभु सूर्य देवता सन से जो लाइट आ रही होती है उस लाइट से वो सोलर रेडिएशन से ईएमएफ कन्वर्ट करता है, मतलब कि इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स बनाता है, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करता है और जिसकी वजह से हमें आउटपुट में एक करंट मिलता है। तो ये हमारे पास बेसिक सी वर्किंग होती है Solar Cell की कि भाई, uh, when a PN junction diode which generates EMF when solar radiation falls on the PN junction। इसमें होता क्या है हमारे पास, बेसिकली यहां पर अपन एक फोटो सेंसिटिव मटेरियल की कोटिंग कर देंगे। एक हमारे पास होता है एन टाइप सेमीकंडक्टर, एक होता है हमारे पास पी टाइप सेमीकंडक्टर, और ये जो जंक्शन है इस जंक्शन पर अपन फोटो सेंसिटिव मटेरियल की कोटिंग कर देंगे। होता यह है कि जैसे ही यहां पर सन की लाइट आई, यहां पर इलेक्ट्रॉन होल जनरेट होते हैं। गौर देखने वाली बात यह है कि यहां पर मैं कहीं पर भी लोड नहीं लगा रहा, मतलब कि मैं यहां पर कोई बैटरी नहीं लगा रहा हूं, मैं यहां पर आउटपुट लेने की कोशिश कर रहा हूं। अब आप कहोगे कि ये क्या लगे हुए हैं बाबा जी, ये दो एंड में, ये हमारे पास कॉन्टैक्ट होते हैं। आपने अगर देखा हो तो Solar Cell में ऐसी एल्यूमिनियम की लाइंस बनी रहती हैं, तो वो क्या होते हैं एक्चुअली में ऊपर वो कलेक्ट करने के लिए होते हैं किसको, चार्ज कैरियर्स को। तो जैसे ही यहां पर लाइट आई, लाइट आने पर क्या होता है, अगर आप पी टाइप को देखोगे तो पी टाइप में एक्सेप्टर टाइप इंप्यूरिटी होती है और क्या होता है डिप्लीशन रीजन में और कुछ नहीं होता। और अगर अपन एन टाइप को देखें तो उसमें पॉजिटिव हमारे पास डोनर टाइप इंप्यूरिटी होती है। लाइट आई, लाइट आने पर हुआ ये कि यहां पर होल्स और इलेक्ट्रॉन्स जनरेट हुए। अब इलेक्ट्रॉन पर है नेगेटिव चार्ज, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव जो है उस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा ऊपर की तरफ, तो यहां पर कलेक्ट होने लग जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स। तो ये वाला टर्मिनल हो गया नेगेटिव। और यहां पर जो होल्स जनरेट हुए वो होल्स, ये जो नेगेटिव है ना अपने पास फील्ड है ना जो जंक्शन के अक्रॉस, वो पॉजिटिव, ये जो अपने पास एक्सेप्टेड टाइप इंप्यूरिटी के नेगेटिव है, ये होल्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे, कहेंगे आओ भाई तुम पर पॉजिटिव चार्ज है, मैं नेगेटिव वाला हूं, तुम मूव कर सकते हो, आओ नीचे की तरफ।
तो ये होल्स नीचे की तरफ आना स्टार्ट हो जाएँगे। जब हो, और होल्स पर चार्ज क्या होता है भाई? होल्स पर चार्ज होता है पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव चार्ज नीचे की तरफ आना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ कलेक्ट होने लगेगा। और इसीलिए इसी दिन के लिए हमने ये मेटल कॉन्टैक्ट लगाया था जो कि चार्ज को एक्सेप्ट कर लेगा, चार्ज को एक्यूमुलेट कर लेगा। तो जो नीचे वाला सेक्शन है हमारा वो हो गया पॉजिटिव, ऊपर वाला हो गया हमारे पास नेगेटिव, और आउटर में जो हमने ये कनेक्ट करा है, ये हमने एक लोड लगा रखा है, या आप ऐसा कह सकते हो एक एमीटर लगा दो ताकि करंट मेजर कर सको। आपको आउटपुट चाहिए, ये पॉजिटिव, ये हमारा नेगेटिव। जैसे ही आपने कोई लोड लगाया, पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। And this is basically your working for solar cell, that's it. फिर से पी टाइप, एन टाइप, बीच में जंक्शन। पी टाइप में क्या है? नेगेटिव वाले एक्सेप्टर आयंस। एन टाइप में क्या है? पॉजिटिव वाले डोनर आयंस। जैसे ही लाइट आई, इलेक्ट्रॉन होल जनरेट हुआ, इलेक्ट्रॉन होल जनरेट हुआ, होल पर पॉजिटिव था, वो नेगेटिव वालों ने उसे खींचा, तो यहाँ पर होल्स कलेक्ट होने लगे। इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव था, डोनर टाइप इंप्योरिटी ने ऊपर खींचा, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स कनेक्ट होने लगे। ये हो गया लोअर पोटेंशियल पे, ये हो गया हायर पोटेंशियल पे। जैसे ही बाहर से कोई लोड लगाओगे, बल्ब लगा दिया, कुछ भी लगा दिया, तो करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। And this is basic working of solar cell. अभी मैं और थोड़ी सी डिटेल दूँगा इसमें, बट अगर कोई आपसे प्रिंसिपल पूछे तो it works on the principle of photovoltaic effect, मतलब कि जब फोटॉन्स इंसिडेंट होते हैं तो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो जाता है। सिंपल वर्ड पकड़ो, photovoltaic effect, that's it. Notes तो मिल ही रहे हैं आपको। इसके बाद अगर हम देखें तो अभी हमने जो बात करी, सबसे पहले क्या हुआ था, बेसिकली तीन प्रोसेस होती हैं Solar Cell के अंदर। सूर्य देवता प्रभु हमारे ऊपर लाइट गिराइए, सूर्य देवता ने हमारे ऊपर लाइट गिराई, जैसे ही लाइट आई इलेक्ट्रॉन और होल पेयर जनरेट हुए। तो सबसे पहली चीज होती है generation, where electron and holes pairs are generated. अब क्या होंगे, जब ये जनरेट होंगे तो होल्स को खींचेगा पी टाइप। होल्स को पी टाइप क्यों खींच रहा है? क्योंकि पी टाइप में नेगेटिव टाइप की इंप्योरिटीज हैं, वो जो अपने पास एक्सेप्टर टाइप के हैं, तो होल्स को खींचेगा पी टाइप, इलेक्ट्रॉन्स को खींचेगा एन टाइप, जिसकी वजह से ये सेपरेट हो जाएँगे। तो दूसरी प्रोसेस हो गई सेपरेशन। तीसरी चीज क्या थी, अगर तुम यहाँ पर देखो तो सबसे पहले जनरेशन हुआ, फिर सेपरेशन हुआ, फिर इन कॉन्टैक्ट्स ने क्या किया, उसको कलेक्ट कर लिया। सो, सबसे पहली चीज जनरेशन, दूसरी चीज सेपरेशन, तीसरी चीज हमारे पास क्या है, तीसरी चीज है हमारे पास कलेक्शन। सो बेसिकली जब आपको Solar Cell एक्सप्लेन करना है तो आपको उसकी वर्किंग में इन तीन चीजों के बारे में ही ज्ञान देना है। दैट्स इट, कहानी खत्म हो जाएगी। अब आपसे कोई कहे कि आईवी कैरेक्टरिस्टिक्स बनाओ, यहाँ पर थोड़ा सा कैच है, और वो कैच क्या है, जब हम डायोड की बात करते हैं तो डायोड में हमारे पास फॉरवर्ड बायस में जो करंट जाता है वो जाता है पी से एन की तरफ, ठीक। अगर हम Solar Cell की बात करें तो Solar Cell में ये P था, ये N था, P वाला साइड पॉजिटिव हो गया था, N वाला साइड नेगेटिव हो गया था, और जो करंट था वो बाहर ऐसे P से N जा रहा है। जब हम फॉरवर्ड बायस करते थे, बैटरी लगाते थे, तो इस तरह से क्लॉकवाइज था, इस केस में एंटी क्लॉकवाइज है। इसीलिए जब Solar Cell की कैरेक्टरिस्टिक्स बनाई जाती हैं तो करंट जो हम ले रहे हैं वो नेगेटिव वाले एक्सिस पर ले रहे हैं, क्योंकि इस करंट को हमने पॉजिटिव माना था, तो जब करंट बाहर अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा तो नेगेटिव, ठीक है। वोल्टेज तो पॉजिटिव ही है, P को पॉजिटिव N को नेगेटिव रखते थे, तो P higher पर है, N lower पर है, that's it, वो तो पॉजिटिव ही है, मगर करंट हमारा नेगेटिव क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है। अब देखो जरा, जब आप यहां पर आउटर में कोई रेजिस्टेंस नहीं लगाओगे, आपके पास क्या है, Solar Cell है, पॉजिटिव नेगेटिव, आपने कोई रेजिस्टेंस नहीं लगाया। जब कोई रेजिस्टेंस नहीं लगाया तो according to I is equal to V by R, R हो गया zero, so one upon zero infinity, मतलब करंट बहुत ज्यादा, अल्टीमेटली कुछ तो रेजिस्टेंस होगा, मगर करंट बहुत ज्यादा, आपने कोई रेजिस्टेंस नहीं लगाया तो कोई भी बाहर वोल्टेज का ड्रॉप नहीं हो रहा है, इसीलिए करंट बहुत ज्यादा। तो इसीलिए जब हमारे पास हम बाहर रेजिस्टेंस नहीं लगाते हैं, उस करंट को बोलते हैं शॉर्ट सर्किट करंट। उस समय आउटपुट में वोल्टेज कुछ नहीं है मगर करंट बहुत ज्यादा है according to the equation Ohm's law, I is equal to V by R. अगर दिमाग लगा रहे हो तो पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट किया, लोड है नहीं तो करंट हो गया हमारे पास कितना, करंट हो गया हमारे पास बहुत ज्यादा, इसे बोलते हैं शॉर्ट सर्किट करंट। जब आपने इसको ओपन कर दिया, मतलब कि यहां पर कोई भी कनेक्शन नहीं है, अगर कनेक्शन नहीं है तो उस केस में रेजिस्टेंस हो जाएगा हमारा इन्फिनिटी और उस केस में करंट हो जाएगा जीरो। तो जब आप इसको ओपन सर्किट करते हो तो अपना रेजिस्टेंस जीरो इन्फिनिटी हो जाता है, करंट जीरो हो जाता है, और जो वोल्टेज मिलेगा पोटेंशियल डिफरेंस वो हाईएस्ट। ये हमने करंट इलेक्ट्रिसिटी में पढ़ा था कि जब सेल से कोई करंट नहीं आए तो जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है वो सेल के ईएमएफ के बराबर होता है। तो यहां पर जब आपने कोई रेजिस्टेंस नहीं लगाया, ओपन सर्किट है, रेजिस्टेंस इंफिनिटी हो गया, इनफैक्ट आप ये कह सकते हो, तो उस समय जो आपका वोल्टेज है ये ओपन सर्किट वोल्टेज है और ये बहुत ज्यादा है। सो ये ग्राफ कुछ ऐसा आता है अपने पास, रेजिस्टेंस जीरो से लेके रेजिस्टेंस इन्फिनिटी तक। और इस क्वाड्रेंट में क्यों आ रहा है ये भी मैंने तुम्हें बता दिया, क्योंकि करंट अपोजिट डायरेक्शन में है। अब हमारे पास एक अलग, ये बहुत ही ज्यादा, हद से ज्यादा important है, इसमें तो अपने important वाले भाई को बना ही लो, ये तो आना ही है हंड्रेड परसेंट। अब आ जाओ जरा जल्दी से कि हम जब कोई Solar Cell, जैसे आपसे कहा जाएगा why gallium arsenide is preferred for solar cell, for making solar cell, तो Solar Cell को बनाने के लिए कुछ प्रॉपर्टीज चाहिए। क्या चाहिए? बैंड गैप जो है वो होना चाहिए वन से वन पॉइंट एट इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच, नंबर वन। नंबर टू, जब लाइट इंसिडेंट हो तो भाई उसको एब्जॉर्ब करने वाला भी तो कोई होना चाहिए। लाइट आ रही है, कोई एब्जॉर्ब करने तैयार नहीं है, तो फिर कैसे होगा? तो लाइट एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ज़्यादा होना चाहिए, और पता चला कि अपन ऐसा मटेरियल यूज़ कर रहे हैं जिस मटेरियल को की डिमांड बहुत ज़्यादा है मगर है ही नहीं मार्केट में, तो इसीलिए हमें ऐसा मटेरियल चाहिए जो उसकी अवेलेबिलिटी हर जगह पर हो और बहुत ज़्यादा हो, ठीक। और कॉस्ट भी हमको, अब मैंने कहा Solar Cell की एक सिंपल सी मुझे बोट बनानी है और इस बोट को बनाने में एक लाख रुपए लगे तो फिर मैं क्यों बनाऊंगा इस बोट को? तो कॉस्ट भी होना important एक पैरामीटर होता है जब हम Solar Cell के लिए मटेरियल डिज़ाइन करते हैं। आपसे पूछा जाए कि why this material is preferred for solar cell, उनमें ये सारे पॉइंट आपको लिख देने हैं। सो दैट्स इट, कहानी खत्म। इसी के साथ बाबा जी ने आपके सिलेबस को भी खत्म कर दिया है और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को भी खत्म कर दिया है। प्रिपेयर करना शुरू कर दीजिए, धमाकेदार पढ़ाई करो। मार्क्स क्या मार्क्स के तो पापा को भी आना पड़ेगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से जय हो।